ये चमगादड दुनिया का सबसे छोटा चमगादड है और इसका वजन सिर्फ 5 ग्राम ही है और ये चमगादड थाइलेंड और म्यानमार में ही देखने को मिलते है नमबर दो एक गोड़े में एप्रोक्सिमेट 15 होर्स पावर होता है होर्स पावर मतलब एक होर्स पावर में 745 वोट्स होते हैं मतलब एक गोड़े की ताकत 11,180 वोट्स पावर जितनी होती है और ये सब्द 16 सदी के बाद आया था नमबर तीन इटली में लिनिंग टावर ओफ पिज़ा बिल्डिंग है ये बिल्डिंग जुग गई है नरम मिट्टी होने का कारण ये पूरी बिल्डिंग जुग गई है और इसके बाद यहाँ पे चार भुकम भी आए फिर भी ये बिल्डिंग गिरी नहीं वैसे की वैसे रही सभी लोगों को डर लग रहा था कि भुकम पाने से ये बिल्डिंग गिर जाएगी लेकिन ये बिल्डिंग वैसे की वैसे खड़ी है अभी तक नमबर चार एफिल टावर का जो पेंट है उसका वजन दस हाथियों के वजन के बराबर है उन पर जो कलर किया हुआ है सिर्फ उनका वजन इतना है और हर साथ साल पे एफिल टावर पे पेंट किया जाता है और पबलिक के लिए बंद किये बिना री पेंट करते रहते है नम ही है नंबर चे विश्व का सबसे लंबा गडबंदन इंग्लेंड और पोटागुल के बीच में है इन दोनों देश के गडबंदन 1366 से लेकर आज तक ऐसे ही टिका है मतलब ये गडबंदन सबसे लंबा चला नंबर साथ 1992 में होंग कॉंग से युनाइट स्टेट की दरब शिप जा रहा था और शिप में 28,000 रबर के डग थे किसी कारण वे सभी डग का कंटेनर पानी में गिर गया और 20 साल तक वो प्लास्टिक के रबर के डग पूरी दुनिया में खुंते रहे और जो लोग फिसिंग करने जा रहे थे उन सब लोग को बार-बार समुद्र में वो डग दिखने लगे और वो ड़के मारे सभी से कहने लगे फिर बाद में पता चला कि वो डग का कंटेनर पानी में गिर गया था नमबर आठ 1994 में एरोफलेट फ्लाइट 593 विमान जमिन पर गिर गया और 63 पैसेंजर और सभी क्रू मेंबर की मौत हो गई वो फ्लाइट जब क्रैश हुआ तो उससे पहले उस फ्लाइट के पाईलोट ने अपने 16 साल के बच्चे को फ्लाइट उड़ाने दिया और उस बच यूरेनस को 84 साल लग जाएंगे मतलब यूरेनस पूरे सुर्य की परिक्रमा करता है तो उन्हें 84 साल के बाद खत्म होती है इतना बड़ा सुर्य है नमबर दस ब्लू वेल मचली होती है उनका जो हार्ट होता है उसका वजन 450 किलोग्राम का होता है और उसके हार्ट का सैप क कुछ इस तरह होता है वी डबल्यू आकार जैसा थैंक यू फर वोचिंग दिस वीडियो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब